Welcome back learners. तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Straight Commission Plan, जिसको कमीशन ओनली प्लान भी कहा जाता है। सो, uh, हमने जब स्ट्रेट सैलरी प्लान की बात कर रहे थे तो उसका जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज हमने देखा था वो ये था कि थोड़ा सा मोटिवेशन लेवल इस स्ट्रेट सैलरी प्लान में कम होता है। उसको अगर आपको ओवरकम करना है तो straight commission plan offers the strongest financial incentive in order to ensure superior performance, कि आपके वर्कर्स बेस्ट काम करें, उनको इंसेंटिव देने के लिए Straight Commission Plan सबसे बेस्ट है। ये एग्जैक्टली डायमेट्रिकली ऑपोजिट है to your straight salary plan. मतलब स्ट्रेट सैलरी प्लान के अंदर आप ये बोलते हैं कि हम सिर्फ आपको पगार देंगे, मतलब आप तीस दिन काम कीजिए, महीना पूरा महीना आइए, आपको पगार मिल जाएगी। ये प्लान उल्टा है, ये बोलता है कि साहब आप भले महीने में दो दिन काम कीजिए, बट आप जितना काम करेंगे उसके बदले में आपको उतनी कमीशन मिलेगी। तो एग्जैक्टली उसका उल्टा होता है। Now commission is basically a payment for the performance of unit of work. Commission जो होती है वो एक कुछ एक, एक वर्क आपको एक कोटा, एक टास्क आपको अलोकेट किया जाता है, उसके बेसिस पे आपको कमीशन दी जाती है। और इस प्लान की जो बेसिक एजम्पशन है वो ये है that sales person should be paid according to their productivity. आपने कितने दिन या कितने घंटे या कितने मिनट काम किया वो जरूरी नहीं, आपने कितना प्रोडक्टिव काम किया, कितना अच्छा काम किया, कितना बढ़िया <clears throat> काम किया, वो यह जरूरी है। जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में रियल एस्टेट का एग्जांपल दिया था। अब रियल एस्टेट के बिजनेस में देखिए ऐसा होता है कि या तो आप ये सोच सकते हैं कि भाई मैं सिर्फ रेंटल का ही काम करूँ और मैं महीने के अंदर पंद्रह मकान भाड़े पे चढ़ा दूँ तो मुझे एक टका कमीशन मिल जाएगी और जो भी आपको कमीशन होगी वो मिलती जाएगी। या जैसे भाड़े के केस में ये मार्केट नॉर्म है कि आधा महीने का भाड़ा या एक महीने का भाड़ा आपको एज आपकी कमीशन मिल जाता है। अब वहीं पे आप बोलते हैं कि नहीं यार मुझे पूरा महीना इतना काम नहीं करना है, मैं तो महीने में एक बार काम करूँगा, तो आप जमीन के सौदे करते हैं। तो वहाँ पे अगर आप एक करोड़ की जमीन या दो करोड़ की जमीन भिजवा देते, बिकवा देते हैं तो उसका सीधा वन परसेंट आपको कमीशन मिल जाता है, तो लाख दो लाख रुपए कमीशन आप बना लेते हैं। आप बोलते हैं चलो भाई मेरे पूरे महीने का काम हो गया, अब चलो छुट्टी मनाएँगे। तो यहाँ पे जो बात हो रही होती है Commission Plan में, वो आपके कितना काम किया है वो नहीं, किस तरह का काम, क्वालिटेटिव नेचर ऑफ जॉब के ऊपर, प्रोडक्टिविटी के ऊपर ज्यादा फोकस किया जाता है। सेल्स मैनेजर जो होता है वो जब कमीशन, मतलब हम लोग जब कमीशन डिसाइड करते हैं तो ये कमीशन डिसाइड करने के लिए हमको दो चीजों का खास ख्याल रखना पड़ता है। वो दो चीजें हैं Commission Base और Commission Rate. बहुत बहुत सामान्य चीज है, इसको भले इन्होंने फैंसी जार्गन के अंदर डाला है, बट Commission Base ये होता है कि आप किस बेसिस पे सेल्स पर्सन की परफॉर्मेंस को मेजर कर रहे हैं। अब जैसे सबसे पॉपुलर जो Commission Base है मार्केट के अंदर वो है सेल्स वॉल्यूम, कि भाई आपने कितनी सेल्स की, आपका टोटल सेल्स कितना हुआ, इस बेसिस पे हम आपकी कमीशन गिनेंगे। सेल्स वॉल्यूम जैसे हम लोगों ने देखा था आ, आ, ये बजटिंग के और सब के अंदर, सेल्स वॉल्यूम जो होती है that can be in terms of rupee dollars, कि भाई आप रुपी के वैल्यू या डॉलर वैल्यू के ऊपर गिन सकते हैं, या फिर number of units, number of products के ऊपर कर सकते हैं। जैसे हमने बात की थी कि अगर आप बड़े-बड़े ट्रांसफॉर्मर्स बेच रहे हैं या फिर अगर आप इंडस्ट्रियल गुड्स बेच रहे हैं तो उनके अंदर आपको अलग पैमाना लेना पड़ेगा।
Now companies जो है आजकल देखा जा रहा है कि समय के साथ साथ बदलते बदलते companies are gradually adopting a profitability based commission plan. मतलब कि ना वो आपके रुपी वॉल्यूम के ऊपर ध्यान दे रही है, ना वो आपकी नंबर ऑफ यूनिट्स पे ध्यान दे रही है, वो ये देख रहे हैं कि भाई आप कितने प्रॉफिटेबल यूनिट्स बेच रहे हो, ग्रॉस प्रॉफिट के ऊपर आप कितना बेच रहे हो, उसके ऊपर वो लोग ज्यादा फोकस कर रहे हैं। सो मेनली ये तीन तरह के बेस होते हैं अगर आप सेल्स वॉल्यूम में जाओ, rupee volume, number of units और प्रॉफिटेबिलिटी। एक बार आपने अपना बेस डिसाइड कर लिया कि हम किस बेसिस पे अपनी कमीशन बेचेंगे, हमारी जो इंश्योरेंस कंपनी चली आ रही है इस कोर्स के अंदर, अगर हम इंश्योरेंस कंपनी के सेल्स मैनेजर से, tmims insurance private limited के हम सेल्स मैनेजर से, और हम डिसाइड करते हैं कि भाई हम कमीशन देंगे इस बेसिस पे कि किस सेल्स पर्सन ने कितनी नंबर ऑफ पॉलिसीज बेची इस पूरे साल के दौरान, तो अगर आप ये बेसिस डिसाइड करते हो तो ये आपका बेस बन गया। अब नेक्स्ट सवाल आपके सामने आके खड़ा हो जाता है रेट ऑफ कमीशन, कि कमीशन कितनी देनी। तो Commission Rate कुछ नहीं है, it is the rate to be paid per unit. मतलब बेसिकली आपकी सेल्स का या ग्रॉस प्रॉफिट का कितना परसेंटेज आप कमीशन देंगे। नाउ ये रेट पे अराइव करना थोड़ा सा डिफिकल्ट डिसीजन है, because कितना देवे, अभी कितना दे तो आपको मोटिवेशन होगा, ये आपको कहीं ना कहीं देखना पड़ता है। यूजुअली जो सेल्स पर्सन होते हैं दे, आप इसको तीन तरीके से दे सकते हो ये कमीशन के रेट को, कि आप एक फिक्स परसेंटेज डिसाइड कर लो कि भाई हम दस परसेंट कमीशन देंगे और ये रेट कांस्टेंट रहता है कि भाई आप कितना भी बेच लो, आप सौ पॉलिसीज बेच लो, चार सौ पॉलिसी बेच लो, तो भी हम आपको फिक्स दस परसेंट कमीशन देंगे। फिर एक तरीका होता है प्रोग्रेसिव रेट डिसाइड करने का। अब प्रोग्रेसिव Commission Rate के अंदर क्या होता है कि आप ये बोलते हो कि भाई पहले अगर आप एक टारगेट रीच कीजिए, आप बोलते हैं कि भाई आपको इतना तो बेचना ही है, ये बेचने तक आपकी टेन परसेंट कमीशन है, पर आपने सौ पॉलिसी बेच दी, सौ से डेढ़ सौ पॉलिसी बेचोगे तो आपको फिफ्टीन परसेंट कमीशन मिलेगा, डेढ़ सौ से दो सौ पॉलिसीज बेचोगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट मिलेगा। तो इस तरह से प्रोग्रेसिव रेट आप कमीशन का डिसाइड करते हैं। ये कहाँ पे किया जाता है कि जहाँ पे आपको थोड़ा सा सेल्स पर्सन को मोटिवेट करना है एक्स्ट्रा एफर्ट डालने के लिए। वहीं पे इसके विपरीत एक रिग्रेसिव रेट कमीशन होती है। रिग्रेसिव रेट कमीशन के अंदर क्या होता है कि आप एक प्री डिसाइडेड पॉइंट पे पहुँच जाते हैं तो आपकी कमीशन धीरे धीरे कम होने लग जाती है। फॉर एग्जाम्पल कि अभी आपने अगर बोला कि भाई सौ यूनिट तक अगर आप बेचते हैं तो आपको ट्वेंटी परसेंट कमीशन मिलेगी, फिर सौ से डेढ़ सौ बेचते हैं तो फिफ्टीन परसेंट मिलेगी, एंड डेढ़ सौ से दो सौ बेचते हैं तो टेन परसेंट कमीशन मिलेगी। अभी मन में सवाल आता है कि रिग्रेसिव रेट कोई सेल्स पर्सन क्यों ये लेगा, तो ये रिग्रेसिव रेट तब सूटेबल होता है जहाँ पे आपका फर्स्ट ऑर्डर लेना मुश्किल है, कि कोई ऐसी आप मार्केट के अंदर है या कोई ऐसी इंडस्ट्री के अंदर है, ऐसे प्रोडक्ट के अंदर है कि जहाँ पे पहला ऑर्डर मिलना मुश्किल है। एक बार आपने पहला ऑर्डर क्रैक कर लिया, उसके बाद सब्सिक्वेंट ऑर्डर्स तो आराम से मिल जाते। तो यहाँ पे ऐसी सिचुएशंस के अंदर या ऐसी कंपनीज, ऐसी इंडस्ट्रीज के अंदर ये प्रेफर किया जाता है कि आपको पहला ऑर्डर आपने, क्योंकि आपने किला फतेह कर दिया, आपको बड़ी कमीशन मिल जाएगी, उसके बाद रूटीन ऑर्डर्स के लिए आपकी कमीशन धीरे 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 कम होती जाती है। I hope आपको ये बात समझ आ गई होगी।
नाउ ज्यादातर ओईएम्स, ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स जो होते हैं, इंडस्ट्रियल सप्लायर्स होते हैं, वो ये मेथड प्रेफर करते हैं बिकॉज पहला ऑर्डर आराम से मिलना नहीं, सॉरी पहला ऑर्डर उनको थोड़ा मुश्किल से मिलता है, उसके बाद तो रूटीन ऑर्डरिंग होती रहती है। अब तीसरी चीज जो आपको इधर देखनी है दैट इज Commission Start. ये कुछ नहीं है कि भाई आप कहाँ पे कमीशन पेमेंट कब स्टार्ट करेंगे, तो इसके अंदर दो होते हैं कि एक स्ट्रेट कमीशन, सॉरी कि भाई आप पहले यूनिट बेचने के बाद बेचने के बाद ही आप Commission Start कर देते, या सेल्स कोटा या टारगेट अचीव होगा उसके बाद आप Commission Start करते हैं। तो बेसिकली कमीशन गिननी कब से शुरू होगी वो यहाँ पे देखा जाता है। और Commission Payout मतलब कमीशन कब मिलेगी। आपने जैसे जैसे कुछ कंपनीज ऐसी होती है कि आपने तुरंत जैसे ही माल बेचा, माल बेचते ही आपको कमीशन मिल जाती है। कुछ कंपनीज ये करती है कि माल बेचने के बाद महीने के एंड में आपको एक साथ लमसम कमीशन देती है। कुछ कंपनीज ऐसे होती है कि भाई माल बेच दिया पर आपको कमीशन तब मिलेगी जब हमारे को क्रेडिट उसका कलेक्शन हो जाएगा। मतलब जब आप क्रेडिट पे माल बेच रहे हो तो भाई आपका, आपने जिस कस्टमर को माल बेचा है उसकी पेमेंट हमारे पास आ जाएगी, उसके बाद आपकी कमीशन निकलेगी। इसके अंदर एक फॉर्मूला और भी यूज करती है कंपनियां, जो चौथा थ्री ए आप उसको बोल लीजिए या चौथा फॉर्मूला बोल दीजिए, जहां पे ऐसा होता है कि पचास परसेंट पैसी, पैसा, सॉरी, पचास परसेंट पैसा, पचास परसेंट कमीशन आपको तुरंत मिल जाती है जैसे ही आपने कस्टमर को ऑर्डर लिया, ले लिया कस्टमर का। बाकी जो पचास परसेंट है वो आपको तब मिलेगी जब आपके कस्टमर से पैसे कंपनी को मिल जाते हैं। सो ये कुछ कॉम्बिनेशन है। इसके अंदर जो एक, एक और क्लासिफिकेशन होता है Straight Commission Plan में, दैट इज जहां पे सेल्स पर्सन को आप एक एक्स परसेंटेज ऑफ कमीशन दे देते हो, उसके बाद ट्रैवलिंग और लॉजिंग बोर्डिंग के एक्सपेंसेस उनके सर के ऊपर होते हैं कि भाई आप अपने हिसाब से देख लो जो कुछ भी है। और एक ये होता है कि कमीशन का रेट थोड़ा सा कम करती है कंपनियां, बट ट्रैवलिंग और अदर एक्सपेंसेस कंपनी खुद बेयर करती है। तो you can decide on the nature of your business what kind of plan do you want to follow. इसके Advantages देख लेते हैं सबसे पहले Straight Commission Plan के। तो it gives a very strong financial incentive और motivation to sales people to work hard. आप चाहते हैं कि नहीं मुझे ज्यादा से ज्यादा काम करूंगा तो मुझे ज्यादा से ज्यादा फायदा होगा, इसलिए हाई परफॉर्मर्स जो होते हैं वो आगे बढ़ते हैं, उनको कंपनी में काम करने में मजा आता है। और जो लोग इनइफेक्टिव सेल्स पर्सन है या जो रिजल्ट्स नहीं डिलीवर कर पाते वो पिछड़ते हैं या फिर वो मोटिवेट होते हैं कि भाई हम भी और काम करें ताकि हम भी पैसा बना सके। सेलिंग कॉस्ट आप कंट्रोल कर पाते हैं बिकॉज कमीशन जो है वो वेरिएबल कॉस्ट है। मतलब कि सहज भाषा में बोलूं, अगर आप बेचोगे तो आपको पैसा मिलेगा, नहीं बेच रहे हो, कंपनी बंद है, माल नहीं बिक रहा है तो कोई बात नहीं, कंपनी का कोई खर्चा नहीं हो रहा। तो इस, इस पॉइंट ऑफ व्यू से, कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से कमीशन आपका एक directly related cost, direct cost बन जाती है कि जहां पे अगर माल बिकेगा तो आपको कमीशन देनी पड़ेगी। अगर किसी भी कारणवश अगर आपकी कंपनी बंद रहती है या माल नहीं बिक पाता है तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है बिकॉज आपको कुछ पे नहीं करना है।
सुपरविजन लेस होता है सेल्स मैनेजर का, because sales manager को अटेंडेंस और ये सब चेक करने की जरूरत नहीं है। उसको सिर्फ ये देखना है कि आपने कितना माल बेचा, उसके बेसिस पे दे देंगे, भले आपने चार घंटे काम किया कि दस घंटे काम किया। फ्लेक्सिबिलिटी इस मेथड के अंदर मिलती है। वाई? Because के आप हर एक प्रोडक्ट का एक डिफरेंट Commission Rate सिलेक्ट कर सकते हैं कि भाई अगर आपको कोई हाई प्रॉफिट मार्जिन वाली आइटम आप आगे बिकवाना चाहते हैं तो आप उसका Commission Rate थोड़ा सा बढ़ा दे, दस परसेंट से पंद्रह परसेंट कर दे। वहीं पे जो आपकी लो मार्जिन वाली आइटम्स है उनका कमीशन आप कम कर सकते हैं, so that sales people will focus more on the high value items. तो इस हिसाब से आप थोड़ा सा फ्लेक्सिबल प्लान इसके अंदर ले सकते हैं। Disadvantages भी है इसके Straight Commission Plan के। तो सबसे पहला डिसएडवांटेज ये देखा जाता है कि जो आपके सेल्स पर्सन का जो पूरा फोकस है वो सिर्फ बेचो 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 इसी के ऊपर है। उसको कस्टमर रिलेशनशिप बिल्ड करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। वो उसको ये नहीं पड़ी कि मेरा कस्टमर खुश है कि नहीं है, भाई मुझे तो सिर्फ बेच देना है, इसको प्रोडक्ट पकड़ा देना है, पकड़ा के पैसे ले लेना। अब वो सेटिस्फाइड है डिससेटिस्फाइड है, I do not care. कई बार इसके कारण sales person high pressure tactics use करते हैं, कस्टमर के ऊपर दबाव डालते हैं, भाई ले लो हमसे ले लो, ये डिस्काउंट दे देंगे, ये दे देंगे, वो कर देंगे, पीछे पड़े रहते हैं, दिन में दस बार फोन करेंगे कस्टमर को, ले लीजिए ले लीजिए। तो it can result into loss of customer goodwill. आपने पर्सनली भी कभी-कभी देखा होगा कि आप किसी स्टोर में जाएँगे या किसी मॉल के अंदर आप शॉपिंग कर रहे हैं तो सेल्स पर्सन आपके कान में आके बुदबुदाता रहेगा, सर मैं हेल्प you, sir ये शर्ट देख लीजिए, ये पैंट देख लीजिए, ये जूते देख लीजिए। आप बोलेंगे यार I am simply browsing, do not bother me. But sales person को अपनी कमीशन की पड़ी हुई है तो आपके पीछे जोंक की तरह चिपक जाएगा। So this is sometimes not liked by the customers. Sales person they do not have loyalty to the company, because उनको लगता है कि हमको क्या करना, आज इस कंपनी में कल किसी और कंपनी में चले जाएँगे, जैसे ही इस कंपनी का बिजनेस गिरा, जैसे ही मार्केट के अंदर थोड़ी सी भी हवा चेंज हुई, वो ये कंपनी छोड़ के कहीं और भाग जाएगी। फिर नॉन आपकी जो सेलिंग एक्टिविटीज होती है उसके ऊपर सेल्स पर्सन कम ध्यान देते, क्योंकि आप सेल्स मैनेजर कितना भी चिल्लाता रहे कि भाई कलेक्शन पे ध्यान दे दो, कस्टमर की रिपोर्टिंग पे ध्यान दे दो, मार्केट के ऊपर ध्यान दे दो, बोलते हैं साहब देखो हमारे को वो सब पे ध्यान रखना है, हमारे को पैसा मिलता है सेलिंग का, तो हम तो अपनी सेलिंग पे फोकस करेंगे, बाकी सब आप देख लो। तो ये एक इसका डिसएडवांटेज है। फिर आ, कई बार आ, क्या होता है कि अगर आप कमीशन एकदम अनलिमिटेड कमीशन डाल देते हैं, तो ये तो मैंने फर्स्ट हैंड देखा हुआ है कि आप जितनी भी कमीशन कमानी है कमा लो, तो ऐसी हालत हो जाती है कि सेल्स पर्सन जो होता है वो मैनेजर से भी ज्यादा कमा रहा है ये करके। अ, अगर आप इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे या free trade point of view से देखेंगे तो इसके अंदर कोई बुराई नहीं है, बट जो सेल्स मैनेजर्स होते हैं वो कई बार उनको बुरा लगता है यार कि ये सेल्समैन मेरे से ज्यादा कमा रहा है या ये मुझसे ज्यादा अर्न कर रहा है। तो कई बार मैनेजर्स जो होती है, जो मिडिल मैनेजमेंट होती है, वो थोड़ा थोड़ा इससे चिढ़ जाती है। So this is a disadvantage.
सेल्स पीपल ज्यादातर क्या करते हैं, बिकॉज उनको नंबर ऑफ यूनिट या उनको वॉल्यूम के ऊपर अगर फोकस करने के ऊपर अब आप डाल दीजिए और प्रॉफिट मार्जिन के ऊपर अगर आप फोकस नहीं करते हैं तो वो इजी टू सेल आइटम के ऊपर फोकस करना शुरू कर देते हैं। वो हाई प्रॉफिट आइटम्स नहीं के ऊपर ध्यान नहीं देते, नए प्रोडक्ट्स के ऊपर ध्यान नहीं देते, वो यही प्रोडक्ट के चलो भाई बेचो और कमीशन उठाओ, उसके ऊपर वो लोग ध्यान देना शुरू कर देते हैं। So this is another disadvantage. इसी के लिए देखा या सजेशन यही दिया जाता है कि आप प्रॉफिट मार्जिन के बेसिस के ऊपर कमीशन डिसाइड करें तो ज्यादा अच्छा है, ज्यादा कंट्रोल आएगा। अब किन सिचुएशंस में Straight Commission Plan ज्यादा सूटेबल है तो वो देख लेते हैं कि कुछ इंडस्ट्रीज ऐसी होती है जैसे फर्नीचर हुआ, ऑफिस इक्विपमेंट हुआ, इंश्योरेंस हुआ, यहाँ पे सेल्स पर्सन की रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ ऑर्डर लेना है, नॉन सेलिंग एक्टिविटीज उनके सर के ऊपर नहीं होती, वो उनके लिए स्पेशलाइज्ड टीम्स बनी होती है। तो इन इंडस्ट्रीज के लिए straight commission plan is best. फिर डायरेक्ट सेलिंग जहाँ पे होती है कि टपरवेयर बेचते या एमवे का अपना एमएलएम मल्टी लेवल मार्केटिंग आपने सुना होगा कि जहाँ पे आपको बहुत ज्यादा इन चीजों पे फोकस नहीं करना है, डायरेक्ट सेल, सेल्समैन सेलिंग के ऊपर अगर आपको फोकस करना है तो वहां पे अगर आप Commission Basis पे काम करेंगे तो ज्यादा अच्छा है। आ, इनको इंडिपेंडेंट डिस्ट्रीब्यूटर्स भी बोला जाता है, they are not strictly your sales person, they are independent freelancers, तो दे प्रेफर कमीशन। होलसेलिंग के अंदर जहां पे अगर आपके पास लिमिटेड वर्किंग कैपिटल है तो आप स्ट्रेट कमीशन के ऊपर काम कर सकते हैं। दीज आर फ्यू सिचुएशंस जहां पे सिर्फ स्ट्रेट कमीशन प्रेफर किया जाता है। रियल एस्टेट जैसे मार्केट है that runs mainly purely on straight commission plan, तो ये इन चीजों के ऊपर देखा जाता है। लास्ट टाइप ऑफ जो Compensation Plan है विच इज कॉम्बिनेशन प्लान, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो please click here to watch the next video. Thank you so much.